Hello my all lovely students, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। स्टूडेंट्स, आज Class-7 का साइंस का लेक्चर है। आपका फर्स्ट चैप्टर मैंने पढ़ाया था nutritions in plants. Previous lecture में मैंने आप लोग को mode of nutritions in plants ये बताया था, सेल्स के बारे में बताया था, ठीक है। और उसके आगे हमें पढ़ाना था Photosynthesis, जो कि इस लेक्चर में मैं कवर करूँगी, ठीक है। अगर आप लोगों ने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा है तो प्लीज़ उस लेक्चर को जाके एक बार देख लीजिए, जिससे आप कनेक्ट हो पाएंगे इस लेक्चर से, ठीक है। क्योंकि आपका एक चैप्टर एक लेक्चर में कवर नहीं हो सकता, इसलिए कई सारे लेक्चर्स कई सारे पार्ट्स में आपको अवेलेबल होंगे, ठीक है। तो इसके लिए आप प्रीवियस लेक्चर को देखते रहिए, ठीक है। और अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कहीं कुछ समझ में ना आए तो, ठीक है। चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। Let's get started. आज का है lecture photosynthesis, food making process in plants. Photosynthesis का मतलब क्या होता है? Photosynthesis क्या है? पौधे जो भोजन बनाते हैं, जो प्रोसेस है, जो भोजन बनाते हैं वो नहीं, भोजन बनाने का जो प्रोसेस है, होता है ना, जैसे हम स्टेप बाय स्टेप कोई काम करते हैं, तो वो जो स्टेप्स है, वो जो प्रोसेस है, वो है आपको Photosynthesis, ठीक है। और Photosynthesis जो प्रोसेस है ये आपका अराउंड ग्रीन लीव्स के आसपास घूमता है, ठीक है। ये पहले आप डायग्राम देख लीजिए Photosynthesis का, सॉरी, ये है देखिए आपका डायग्राम Photosynthesis का, ठीक है। थोड़ा और जूम कर देती हूँ मैं। ये आपका एक प्लांट है, ये जो लीफ है, ग्रीन लीफ में क्लोरोफिल होता है, आप सब जानते हो, तो सी ये क्लोरोफिल, ठीक है। और ये सन से लाइट आ रही है। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको फिगर इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि आप आगे जब मैं इसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी तो आप बहुत ही आसानी से इसे कनेक्ट हो पाएंगे और बहुत ही अच्छे से आप इसको समझ पाएंगे, ठीक है। आपका एक प्लांट है, इसमें क्लोरोफिल, ये जो पत्ती में ग्रीन पिगमेंट होता है उसे क्लोरोफिल कहते हैं, ठीक है। और ये जो Photosynthesis का प्रोसेस है उसमें आपका क्लोरोफिल, लाइट एनर्जी यानी सूर्य का जो प्रकाश है वो, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, वाटर, मिनरल, सब कुछ, ठीक है। इसलिए यहाँ पे देखिए सूर्य की एनर्जी, ये जो ग्रीन लीफ है ये इसको एब्जॉर्ब कर लेती है। कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारे सराउंडिंग में है, जो मतलब जो प्लांट्स के सराउंडिंग में है, उसको एब्जॉर्ब कर लेती है। सी देखिए यहाँ पे ये जो पत्ती है कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित कर रही है, ठीक है। और हमें क्या देते हैं Photosynthesis प्रोसेस में, हमें क्या मिलता है? ऑक्सीजन, ठीक है।
देख लिया आप लोगों ने, इसे आप ध्यान से देख लीजिए। ये है आपका प्लांट, ये है क्लोरोफिल, लीफ, लाइट एनर्जी, ये जो ग्रीन पिगमेंट है इसे कहते हैं क्लोरोफिल। यह सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, हमें मिल रहा है ऑक्सीजन। और नीचे इसकी जो रूट है, या रूट है, यहाँ पे देखिए हम वाटर एंड मिनरल्स, हम पौधे की जड़ में पानी देते हैं ना, तो मिट्टी के नीचे से ही क्या मिनरल्स यानी जो खनिज मिलता है, खनिज तत्व जो मिलता है, जो वाटर, ये जो रूट है वहाँ से मिलता है प्लांट्स को, ठीक है। चलिए अब पढ़ते हैं कि Photosynthesis कैसे वर्क करता है, कैसे क्या होता है, पूरा जो प्रोसेस है वो जानते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। The food factories of plants are leaves. जो फूड फैक्ट्री है प्लांट्स की वो क्या है, पत्तियां हैं, यानी पत्तियों को प्लांट की यानी पौधों की फूड फैक्ट्री कहा जाता है, ठीक है। Therefore it is required all the raw materials must reach the leaf. इसके पत्तियों तक ये जो रॉ मटेरियल्स होते हैं वो पहुंचने चाहिए जबकि, ठीक है। The root absorb water and minerals present in the soil and is is transported to the leaves. जो रूट है प्लांट्स का वो वाटर और मिनरल को एब्जॉर्ब करता है, अवशोषित करता है और उसे पत्तियों तक पहुंचाता है, किससे, सॉइल से, ठीक है। मैंने आप लोग को फिगर में दिखाया था ना, इसलिए मैंने पहले आप लोग को फिगर दिखा दिया है कि आप हर चीज़ को कनेक्ट कर पाओ। Carbon dioxide is taken from air. आपने फिगर में देखा कि कार्बन डाइऑक्साइड को पत्ती एब्जॉर्ब कर रही है अपने सराउंडिंग से, ठीक है। Sorry, the tiny pores present on the surface of leaves known as stomata. जो पत्तियों में जो छिद्र होते हैं, जो हल्के हल्के आप डॉट डॉट देखें, आप कि कोई पत्ती तोड़िएगा उसको आप ध्यान से देखेंगे तो ये सारी जो चीज़ें हैं आपको नज़र आएंगी, ठीक है। उसमें हल्का हल्का छिद्र होता है, ठीक है, उसे हम कहते हैं स्टोमेटा। टाइनी पोर्स, बहुत ही सूक्ष्म होता है, ऐसा नहीं कि बहुत बड़े बड़े होल होंगे, ठीक है। आप लोग इसे प्रैक्टिकली देख लीजिएगा, कोई भी पत्ती तोड़िएगा तो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। उसको स्टोमेटा कहते हैं। यही क्या स्टोमेटा क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को हवा से अवशोषित करता है, ठीक है। These pores are surrounded by guard cells. और ये जो पोर्स होते हैं ना, ये गार्ड सेल्स के आसपास होते हैं। अब आप कहेंगे गार्ड सेल्स क्या होता है, ठीक है। चलिए आप लोग को मैं दिखाती हूँ। गार्ड सेल्स मतलब जो लाइनिंग होती है ना, जो धारी होती है पत्तियों पर, आप लोगों ने देखा होगा धारी लाइनिंग होती है। हाँ, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फिगर है, सी, ये है गार्ड सेल्स। क्या ये जो लाइनिंग है, ये जो लाइनिंग है ना, ये सब देखिए जो लाइनिंग बनी हुई है ना, ये ऐसे ऐसे ये लाइनिंग बनी है, इसके अंदर डॉट डॉट है, तो डॉट डॉट के ऊपर ये जो लाइन है वही है आपकी गार्ड सेल्स, एक तरीके से सुरक्षा कवच कह लीजिए, ठीक है। तो जो पतली पतली जो लाइनिंग होती है पत्तियों पे वो क्या हो गई, गार्ड सेल्स हो गई। और जो टाइनी पोर्स होते हैं, जो छिद्र होते हैं, वो क्या हो गया, स्टोमेटा, ठीक है। आइए आगे पढ़ते हैं। Pipe like vessels run throughout the root, sorry, Pipe like vessels run throughout the root, the stem, the branches and the leaves to carry water and minerals toward the leaves. एक पाइप की तरह वेसल्स यानी जो नली होती है ना, वो बहुत पतली पाइप की तरह एक पाइप के जैसे नली होती है, ठीक है, वेसल्स होती हैं जो कि रूट से the stem, the branches, the leaves to carry water and minerals, जो वाटर और मिनरल्स रूट से प्राप्त करती हैं, एब्जॉर्ब करती हैं, ये जो वेसल्स होते हैं उसे वो स्टेम यानी तने तक, शाखाओं तक और पत्तियों तक पहुंचाते हैं। क्या? Water and mineral, water and mineral, minerals को ये जो वेसल्स होते हैं पाइप की तरह वो पौधे के तने, शाखाएं और पत्तियों यानी स्टेम, ब्रांचेज और लीव्स तक पहुंचाने का काम करते हैं, ठीक है। These vessels form a continuous path or passage for the nutri-, nutrients to reach the leaf. यही जो है, ये जो वेसल्स हैं यही क्या है, पाथ है, ये रास्ता है एक तरीके से पत्तियों तक पहुंचने का, यही ये जो न्यूट्रिशंस है पत्तियों तक पहुंचने का क्या है, एक रास्ता है, ठीक है। यू विल नो मोर, रास्ते का मतलब यहाँ पे चलने वाला नहीं है, मतलब एक वे है जिसके थ्रू पत्तियों तक जाता है मिनरल्स, ठीक है, nutritions, water. You will know more about transport of materials in plant in chapter 11। आप इसके बारे में ज़्यादा जो मटेरियल्स ट्रांसपोर्ट जो पौधों में होता है मटेरियल ट्रांसपोर्ट, उसके बारे में आप चैप्टर 11 में डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए ये चैप्टर 11 में देखेंगे, है ना। अभी इसमें जो है वो पढ़ लेते हैं। The leaves have a green pigment called chlorophyll. आप लोग को मैंने बताया जो पत्तियों का जो हरा जो ग्रीन पिगमेंट होता है, जो हरा कलर होता है, ठीक है, हैव अ ग्रीन पिगमेंट, जो उसमें ग्रीन पिगमेंट होता है उसे हम कहते हैं क्लोरोफिल। ये भी क्वेश्चन आता है कि पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है, क्यों होता है? क्लोरोफिल की वजह से। जो ग्रीन पिगमेंट होता है पत्तियों में उसे कहते हैं क्लोरोफिल। या कोई पूछे कि पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है तो आपका आंसर होगा क्लोरोफिल, ठीक है। Which helps them to capture the sunlight energy, जो कि हेल्प करता है, ये जो ग्रीन पिगमेंट है, जो क्लोरोफिल है, हेल्प करता है सूर्य की एनर्जी को कैप्चर करने में, यानी एब्जॉर्ब करने में। सूर्य की एनर्जी को पकड़ेगा नहीं ना, एब्जॉर्ब करने में, अवशोषित करने में, ठीक है, हेल्प करता है। Plant synthesize their food using carbon dioxide and water in presence of sunlight. जो पौधे हैं, सिंथेसाइज मतलब क्या होता है, बनाना, ठीक है, कोई चीज़ बनाना। तो यहाँ पे पौधे क्या बनाते हैं, अपना जो भोजन बनाते हैं। प्लांट सिंथेसाइज देयर फूड, पौधे अपना भोजन बनाते हैं किसका यूज़ करके, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का, in presence of sunlight, sunlight के प्रेजेंस में, उपस्थिति में, यानी सूर्य की किरण भी होनी चाहिए। सूर्य की किरण की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर से मिलके पौधे क्या करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं, ठीक है। ये इनका रॉ मटेरियल हो, समझ लीजिए। The process of preparing Food in the presence of sunlight is known as photosynthesis. ये जो प्रोसेस है सनलाइट में भोजन बनाने का, इसे हम कहते हैं Photosynthesis. ठीक है, Photosynthesis किस प्रोसेस को? जो पौधे सूर्य की उपस्थिति में अपना भोजन बनाते हैं उस प्रोसेस को कहते हैं Photosynthesis. प्रकाश संश्लेषण भी हिंदी में कहते हैं। ठीक है, अब इसमें देख लेते हैं Photosynthesis दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, एक है फोटो, दूसरा है सिंथेसिस। फोटो का मतलब क्या होता है? लाइट। सिंथेसिस का मतलब होता है टू प्रिपेयर, यानी प्रकाश की उपस्थिति में कोई चीज़ अगर बन रही है तो उसे हम कहेंगे photosynthesis. It is one of the unique process on the earth. ये पृथ्वी पे एक बहुत ही यूनिक प्रोसेस है, एक बहुत ही यूनिक यानी बहुत ही अलग, बहुत ही वाइटल प्रोसेस है। ठीक है, so to carry out the process of photosynthesis chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water are essential. इसलिए Photosynthesis की जो प्रोसेस है उसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी? Chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water. ये इसेंशियल है, ये इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है Photosynthesis प्रोसेस में। क्या-क्या ज़रूरी है बच्चों? Chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water. ठीक है, भूलना नहीं आप लोग ये चीज़। चलिए आगे देखते हैं। Leaves capture this solar energy and store it in the form of food in plants. Leaves क्या कहती करती है? ये जो सोलर एनर्जी है इसे एब्जॉर्ब कर लेती है और इसे स्टोर करती है form of food in plants. पौधों में फूड यानी भोजन के रूप में इसे स्टोर करती है पत्तियां। ठीक है, Thus the ultimate source of energy for all living organisms is the sun. इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि जो सूर्य की किरण है, ठीक है, तो अल्टीमेट सोर्स है ऊर्जा का, जो वो क्या है, सभी जो जीवित प्राणी हैं उनके लिए जो ऊर्जा का सबसे अच्छा स्रोत है वो है सन यानी सूर्य। ठीक है, if plants do not make their own food through photosynthesis there would be no food. अगर पौधे Photosynthesis के द्वारा के प्रोसेस से अपना भोजन नहीं बनाए तो कोई भोजन नहीं होगा, फिर कहाँ से मिलेगा उन्हें, है ना। दस इस प्रकार survival of living organism depends on plants for their food directly और इनडायरेक्टली। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो भी जीवित प्राणी है, जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उनके सर्वाइवल के लिए वो किस पे डिपेंड होते हैं? पौधों पे, चाहे वो डायरेक्ट फॉर्म में या इनडायरेक्ट फॉर्म में। मतलब डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंड करते हैं जो भी लिविंग बीइंग्स हैं वो प्लांट्स पे, ठीक है, अपने भोजन के लिए।
The process of photosynthesis also takes place in other green parts of the plant other than leaves like in green stems and green branches. जो Photosynthesis है, एक सेकेंड, हम्म, अब देखिए जो Photosynthesis का प्रोसेस है, अभी तक हमने ऊपर क्या पढ़ा कि पत्तियाँ ग्रीन होती हैं इसलिए इसमें ये प्रोसेस कंप्लीट होता है, राइट। लेकिन बच्चों Photosynthesis का जो प्रोसेस है सिर्फ ऐसा नहीं है कि पौधे की जो पत्ती ग्रीन है बस वही इस प्रोसेस को कंप्लीट कर सकती है। पौधे का बाकी जो हरा भाग है वो भी अगर पौधे का स्टेम ग्रीन है तो उसमें भी ये प्रोसेस कंप्लीट होगा, उसकी शाखाएँ ग्रीन है तो उसमें भी ये प्रोसेस होगा, ठीक है। The leaves of desert plants have scales और spine like shape which helps to reduce loss of water by transpiration. यहाँ पे एग्जांपल दिया है कि जो डेजर्ट में लीव्स होते हैं, जो desert sorry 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 जो डेजर्ट में जो प्लांट्स होते हैं, ठीक है, जो डेजर्ट प्लांट्स होते हैं मतलब जो सूखा है होता है, जहाँ पे रेतीली भूमि होती है, डेजर्ट जहाँ पे बारिश ज़्यादा नहीं होती, वहाँ पे जो पौधे होते हैं, ठीक है, उनकी जो स्केल्स होती हैं स्पाइन के जैसे, स्पाइन के आकार की, ठीक है, वो हेल्प करती हैं वाटर को कम रिड्यूस होने में, वाष्पीकरण से, ट्रांसपायरेशन से कंट्रोल करती हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी वो क्या होता है उसमें इकट्ठा रहता है उनके स्टेम में, उसको रिड्यूस, उसका जो पानी जो वाष्पीकरण आप सुने हैं ना कि धूप से या फिर गर्मी से वाष्प बन के उड़ जाता है पानी, हम्म, तो ये जो इनका स्पाइन जो स्केल्स होता है वो पानी को अब्जॉर्ब करता है और उसकी जो लॉस होने का जो प्रोसेस है उसे कम कर देता है, इसकी वजह से पानी कम लॉस होता है, कम वाष्पित होता है, ठीक है। In these plants photosynthesis is carried out through green stems. और ये जो पौधे हैं इनमें जो Photosynthesis का प्रोसेस होता है वो इनका जो स्टेम है यानी इनका जो तना है जो कि ग्रीन है उसके द्वारा होता है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप लोग जानते रहिए। During photosynthesis oxygen is produced which is vital for the survival of all living organisms. Photosynthesis के दौरान, ठीक है, जो Photosynthesis का प्रोसेस है उसके दौरान ऑक्सीजन हमें मिलता है जो कि बहुत ही ज़रूरी है हमें, मतलब जितने भी जीवित प्राणी हैं, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, जीवित जीव हैं, उनको ऑक्सीजन कब मिल, कहाँ से मिलता है? पौधों से ही मिलता है। और ये ऑक्सीजन कब पौधे से मिलता है? जो Photosynthesis का जो प्रोसेस है इसके थ्रू ही ऑक्सीजन रिलीज होता है, ठीक है। Hence it can be said that life can not exist on earth in the absence of photosynthesis. इस अतः हम कह सकते हैं कि life can not exist on earth, पृथ्वी पर जीवन एग्जिस्ट नहीं कर सकता अगर Photosynthesis का प्रोसेस ना हो तो, या प्रोसेस Photosynthesis का प्रोसेस नहीं हो, क्योंकि ऑक्सीजन नहीं मिलेगा और ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो हम जीवित नहीं रह सकते हैं, आप सबको पता है। हम क्या, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म वो जीवित नहीं रह सकते, ठीक है।
आइए देखते हैं आगे। During photosynthesis, in the process of sunlight, cells of leaves containing chlorophyll synthesize carbo carbohydrates using carbon dioxide and water. Photosynthesis के दौरान सूर्य की किरण की उपस्थिति में जो सेल्स होते हैं, जो क्लोरो, जिसमें क्लोरोफिल होता है, ठीक है, synthesize carbohydrates using carbon dioxide and water. Carbon dioxide और वाटर का यूज़ करके कार्बो कार्बोहाइड्रेट्स बनाते हैं, ठीक है। The process can be represented in an equation, और इस प्रोसेस को हम इक्वेशन के माध्यम से और अच्छे से समझ सकते हैं, प्रेजेंट कर सकते हैं। वो इक्वेशन क्या है आप लोग को बताती हूँ। पहले आप लोग ये फिगर देख लीजिए। सी, ये देखिए, ये है आपका क्लोरोफिल, यह है आपकी लीफ, ठीक है। इसमें गार्ड सेल आपको हमने बता दिया, स्टोमेटा ओपनिंग ये, और ये जो छिद्र है, ये जो डॉट डॉट है वो क्या है, स्टोमेट है। ये क्लोरोफिल, ये जो ग्रीन पिगमेंट है, ठीक है। और ये जो उसके ऊपर ये जो, जो ये है टाइनी पोर्स है, इसके ऊपर जो लाइनिंग है उसे हम कहते हैं गार्ड सेल्स, ठीक है। और ये जो होल है इसे कहते हैं स्टोमा, ठीक है। तो फिर आप लोग एक बार ध्यान से देख लीजिए। वेरी गुड। चलिए आगे पढ़ते हैं, इक्वेशन देखते हैं, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। ये है आपका इक्वेशन, इसे ध्यान से देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर और सनलाइट क्लोरोफिल, ये है आपका Photosynthesis का रॉ मटेरियल, ठीक है। इससे मिला क्या, इससे बना क्या, कार्बोहाइड्रेट एंड ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये पूरा जो Photosynthesis का प्रोसेस है क्या है, carbon dioxide plus water plus sunlight plus chlorophyll, ये सब मिलके क्या बना, पौधों का भोजन तो बना ही बना, और हमें क्या मिला, कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन, ठीक है, इस Photosynthesis के प्रोसेस के दौरान, ठीक है। चलिए आगे दे, आगे देखते हैं। During the process oxygen is released, इस प्रोसेस में ऑक्सीजन रिलीज होती है। ये इक्वेशन है ना, इसमें देखिए आपको ऑक्सीजन दिख रहा है, see oxygen and carbohydrates. The occurrence of photosynthesis in indicated by the presence of starch in leaves. Occurrence मतलब क्या होता है, कमी किसी चीज़ की, ठीक है। The occurrence of photosynthesis is indicated by the presence of starch in leaf. Leaves में जो स्टार्च होता है वो इंडिकेट करता है, मतलब उससे हमें ये पता चलता है कि Photosynthesis के प्रोसेस में कमी है कि सही है, ज़्यादा है, क्या है, ठीक है। Starch is also a carbohydrate. Starch क्या है, एक कार्बोहाइड्रेट, स्टार्च भी एक कार्बोहाइड्रेट है। ये कैसे पता चलता है, देखिए ये carbon dioxide, water, sunlight, chlorophyll, इससे ये Photosynthesis का प्रोसेस चल रहा है, इससे मिल बन क्या रहा है, कार्बोहाइड्रेट एंड ऑक्सीजन। और अगर कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम है तो ऑब्वियस ही बात है, आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि जो Photosynthesis का प्रोसेस है उसमें कमी कमी आ रही है। अगर ये प्रॉपर है जितना होना चाहिए, इट मीन्स Photosynthesis का प्रोसेस सही चल रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपका ये चैप्टर कंप्लीट हुआ, ठीक है। अब इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं जिसके आंसर मैंने आप लोग को बताया, इसमें मिल गया है। अब उसका आंसर मुझे आप लोग बताएंगे, ठीक है। सबसे पहला है बूझो इंक्वायरी में, how water and minerals reach the leaves absorb by roots. Water यानी पानी हो गया और आपका जो मिनरल्स यानी खनिज है वो पत्तियों तक कैसे जाता है रूट से, कैसे एब्जॉर्ब करती हैं पत्तियां उनको जड़ से, ये आपको बताना बताना है। कमेंट बॉक्स में आप लोग मुझे इसका आंसर देंगे, क्योंकि मैं इस पूरे लेक्चर में आपको इन सारे क्वेश्चन का आंसर दी हूँ। इसको अगर आप ध्यान से सुनेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे तो ठीक है। अब उसके बाद है आपका नेक्स्ट है पहेली इंक्वायरी, वाई ओनली, ये है आपकी पहली इंक्वायरी, ये थी आपकी बूझो inquiry. Why only leaves can synthesize food and not the other parts of the plant. ये भी क्वेश्चन है कि क्यों सिर्फ पत्तियां ही सिंथेसाइज करती हैं भोजन को, यानी पत्तियां ही भोजन प्रिपेयर क्यों करती हैं, बाकी जो पौधे के भाग है वो क्यों नहीं करते। इसका भी आंसर आपको इसमें मिल जाएगा। आप ध्यान से पढ़ना, लेक्चर सुनना, फिर मुझे बताना, ठीक है। अब उसके बाद है डूडल इट, इसमें भी क्वेश्चन है, can life exist on earth in the absence of photosynthesis. क्या Photosynthesis अगर ना हो तो लाइफ, जीवन पृथ्वी पर है, एग्जिस्ट करता है, कर सकता है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको इसमें मिल जाएगा और मैंने आप लोग को भी बताया भी था इसमें, आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको इसका आंसर, मतलब ये जो तीनों क्वेरी है, तीनों इंक्वायरीज हैं, इसको आप मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करके दोगे, ठीक है। और इस लेक्चर को आप ध्यान से एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार देखना, आपको पूरा सारा आंसर मिल जाएगा, आपको कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। आई होप आप लोग को लेक्चर पसंद आया। और बच्चों अगर आप लोग को लेक्चर पसंद आ रहा है, आप लोग को समझ में आ रही हैं चीज़ें, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, चैनल को विजिट करते रहिए, क्योंकि अगर आप एक लाइक कर देते हैं, आप एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर देते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे और अच्छे से आपको समझाने की प्रेरणा मिलती है, ठीक है। मुझे बहुत अच्छा फील होता है, मुझे पता चलता है कि कितना आप लोग पसंद कर रहे हैं लेक्चर को, फिर मैं और अच्छे से अच्छे तरीके से और इजी वे में वर्क करना चाहती हूँ इस पर, ठीक है। तो अगर आप लोग का प्यार ऐसे बना रहेगा, मैं आप लोग को सारी चीज़ें जितना मैं अच्छे से बता सकती हूँ, मैं कोशिश करूँगी कि बहुत ही ईजी वे में आपको पूरा साइंस में पढ़ाऊँ, ठीक है। Thank you so much for listening me. Be happy, stay healthy, stay safe. Bye bye, have a good day.